नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh पर। आपके साथ मैं हूँ सोनाली सिंह। चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। भोपाल में बड़ा तालाब की Catchment एरिया से अतिक्रमण हटाने का मामला अब मानवाधिकार आयोग पहुँचा है। पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने मानवाधिकार आयोग से मामले में संज्ञान लेने की मांग की है। कांग्रेस का यह आरोप है कि कनपटी पर बंदरू, बंदूक रखकर लोगों से घर खाली कराए जा रहे हैं। भदभदा बस्ती में घरों की बिजली काट दी गई, पानी की सप्लाई बंद कर दी गई, जिसकी वजह से बोर्ड की परीक्षा देने वाले बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है। Catchment एरिया से अतिक्रमण हटाने पर यह पूरा विवाद दो तस्वीरों के जरिए हम आप तक पूरी जानकारी पहुंचा रहे हैं। देखिए, पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने यहां पर मानवाधिकार आयोग से इस पूरे मामले को संज्ञान में लेने की मांग की है। कांग्रेस का यह आरोप है कि कनपटी पर बंदूक रखकर जो घर हैं वो खाली कराए जा रहे हैं, यहां तक कि बिजली काट दी गई, पानी सप्लाई बंद कर दी गई ताकि लोग जल्द से जल्द घर खाली करें और इसकी वजह से कई परेशानियां लोगों को झेलनी पड़ी हैं। तो भोपाल में बड़ा तालाब के Catchment एरिया से अतिक्रमण हटाने का मामला मानवाधिकार आयोग पहुंचा। पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने मानवाधिकार आयोग से इस पूरे मामले को संज्ञान में लेने की मांग की है। कांग्रेस का साफ तौर पर आरोप है कि जबरदस्ती जबरन लोगों से घर खाली कराए जा रहे हैं।
शिकायत ये है कि बगैर किसी नोटिस के बिजली के कनेक्शन, पानी के कनेक्शन कर दिए गए। दसवीं बारहवीं की परीक्षा चल रही है, इस बीच बुलडोज कर दिया गया, लोगों को अपने सामान नहीं निकालने दिए गए, उनको वहाँ पर खाने पीने की व्यवस्था नहीं है, बाहर से लोग ले जा रहे हैं तो वो नहीं हो रहा है। हम लोगों को जो जनप्रतिनिधि हैं सब, उनको वहाँ नहीं जाने दिया जा रहा। अरे आपको ये करनी था तो एक ड्रोन लगा दो, पता तो लगे वहाँ क्या हो रहा है। आप लोगों को भी पता नहीं लग रहा है कि वहाँ हो क्या रहा है। ये ड्रोन लगा के बताएँ कि ये हम कार्रवाई कर रहे हैं। ये ऐसा लग रहा है कोई युद्ध की स्थिति हो गई है, और युद्ध में जैसा होता है कि सब तोड़ फोड़ देते हैं, वो स्थिति।
और चलिए अधिक जानकारी के साथ हमारे सहयोगी आकाश द्विवेदी इस वक्त इस पूरी खबर पर लाइव जुड़े हुए हैं। सीधे उनका रुख करते हैं। आकाश, इस पूरे घटनाक्रम पर अब सियासी विवाद जो है वो देखने को मिल रहा है। कांग्रेस का साफ तौर पर आरोप है कि जबरन जबरदस्ती लोगों से घर खाली कराए जा रहे हैं।
देखिए, बड़े तालाब के Catchment एरिया पर अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई बीते दो दिनों से चल रही है। आज तीसरा दिन है। अब तक 130 से ज्यादा घरों को प्रशासन जमींदोज कर दिया गया है। प्रशासन का दावा है कि लोगों की अनुमति से ही उनके घरों को तोड़ा जा रहा है, उनकी रजामंदी है।
हम्म।
लेकिन अब ये पूरा मसला मानवाधिकार आयोग पहुँचा और कांग्रेस पार्टी से पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने गंभीर आरोप लगाए हैं। आरोप यह है कि लोगों की कनपट्टी पर बंदूक रखकर उनके घरों को खाली कराया गया, उनसे जबरन सिग्नेचर करवाए गए हैं। और मानवाधिकार आयोग से ये मांग की गई है कि इस पूरे मामले पर मानवाधिकार आयोग संज्ञान ले। इसके साथ साथ ही बोर्ड की परीक्षाएँ जो बच्चे दे रहे हैं वहाँ पर रहते हैं वो प्रभावित हो रहे हैं। इसके अलावा यहां अभी जो घर नहीं टूटे हैं उन घरों की लाइट काट दी गई है, बिजली काट दी गई है, पानी की सप्लाई बंद हो गई है, वहां लोगों को खाना पीना तक नहीं मिल रहा है।
हम्म।
और कांग्रेस पार्टी का यह कहना है कि आखिर ऐसी कौन सी कार्रवाई भदभदा के आसपास चल रही है जहां पर न तो मीडिया को जाने दिया जा रहा है, न किसी अन्य व्यक्ति को, यहां तक कि जनप्रतिनिधि पीसी शर्मा खुद कल वहां तक नहीं पहुंच पाए। कुछ छिपाने की कोशिश हो रही है क्या, ये आरोप लगाया जा रहा है कांग्रेस पार्टी की ओर से।
जी।
और ये कह रहे हैं कि अगर आप वहां लोगों को जाने नहीं दे रहे हैं तो आप ड्रोन से इसकी लाइव प्रसारण करके दिखाइए आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं, आखिर लोगों को जाने की अनुमति क्यों नहीं है, क्योंकि तीन सौ छियासी से ज्यादा घर हैं जिन्हें जमींदोज किया जाना है।
हम्म।
और एनजीटी के सख्त निर्देश है कि Catchment एरिया से अतिक्रमण जल्द से जल्द हटाया जाए, जिसके बाद प्रशासन बीते दो दिनों से बुलडोजर के साथ इन इलाकों पर लगातार अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई कर रहा है। लेकिन सवाल यह है कि आखिर वहां अन्य लोग या मीडिया क्यों नहीं जा सकता है, क्योंकि जो भदभदा के आसपास का इलाका है लगभग उसे पुलिस ने छावनी में तब्दील कर रखा है। यहाँ की विशेष तौर पर जवानों को तैनात किया गया जो बुलेट प्रूफ जैकेट के साथ और हेलमेट के साथ खड़े हुए हैं। और इसी बात को लेकर जो विपक्ष के नेता हैं, क्योंकि इसी क्षेत्र से कांग्रेस पार्टी से पीसी शर्मा पहले विधायक हुआ करते थे और कमलनाथ सरकार में मंत्री रहे, अब वो है नहीं फिलहाल।
हम्म।
लेकिन आरोप यह है कि मानवाधिकार आयोग अगर संज्ञान लेता है तो लोगों की समस्याओं का निराकरण हो हो सकता है। और कांग्रेस पार्टी के दावा है कि मानवाधिकार आयोग ने उन्हें आश्वासन दिया है कि नोटिस जारी करेंगे। हालांकि अभी तक इस पूरे मसले पर मानवाधिकार आयोग की ओर से उनका पक्ष सामने नहीं आया है।
ठीक है आकाश, आप फिलहाल नजर बनाकर रखिए, अपडेट आपसे लेंगे। फिलहाल बहुत बहुत धन्यवाद तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। तो देखिए, इस पूरे मामले में अब मानवाधिकार को नोटिस, यहां पर आखिर मानवाधिकार की ओर से नोटिस कब तक भेजा जाएगा ये भी देखना बेहद महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि कांग्रेस की ओर से ये साफ तौर पर आरोप लगाया गया है कि जबरदस्ती लोगों से घर वहां पर खा, खाली कराए जा रहे हैं और लोगों को यहां पर भारी परेशानी उठानी पड़ रही है।